इस वक्त हम मौजूद हैं लखीसराय रेलवे स्टेशन पर और यहां पर जनसेवा एक्सप्रेस जो है इसे आप देख सकते हैं। इस पूरी ट्रेन को, इसकी कम से कम पांच से छह बोगियां जो है उन्हें आग के हवाले यहां पर किया गया था जब agnipath scheme के खिलाफ यहां पर प्रदर्शन किया गया। न केवल पत्थरबाजी की गई बल्कि इस ट्रेन की कम से कम छह से सात बोगियां पूरी तरीके से जलाकर खाक कर दी गई। इसके अलावा एक और ट्रेन के अंदर जो है वो आगजनी की गई, उसे फिलहाल यहां से दूसरे स्टेशन ले जाया गया है। आज ये पूरी कोशिश है प्रशासन की तरफ से कि किसी भी तरीके से जो प्रदर्शनकारी हैं वो रेलवे स्टेशन के आसपास ना भटक पाएं और इसी वजह से सुरक्षा का घेरा जो है वो चारों तरफ इस वक्त जितने भी रेलवे स्टेशन हैं वहां पर बनाया गया है। प्रशासनिक अधिकारी लगातार पेट्रोलिंग कर रहे हैं क्योंकि आज जो आह्वान किया गया है वो ये कहा गया है कि न केवल रेलवे स्टेशन बल्कि सड़कों पर भी agnipath scheme के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। लेकिन हमने देखा कि ये विरोध प्रदर्शन की आड़ में किस तरीके से जो उपद्रवी थे उन्होंने हिंसक प्रदर्शन किया, आगजनी की और यही लगातार सरकार भी ये बात कर रही है कि आप अपना विरोध जता सकते हैं, लेकिन विरोध की आड़ में इस तरीके से सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाना कहीं से भी जायज नहीं है। और यही लगातार बात कही जा रही है कि इस स्कीम को समझना होगा, लेकिन बिना समझे जिस तरीके से इसका राजनीतिकरण किया जा रहा है और सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, उससे नुकसान जनता का ही है। और ये तस्वीरें जो हैं ये आप देख सकते हैं, भागलपुर से मुजफ्फरपुर की ये ट्रेन है जिसकी कई बोगियां फिलहाल आग के हवाले कर दी गई हैं और फिलहाल यहां की सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। कैमरामैन अजय नेगी और सहयोगी रंजीत के साथ अभय पराशर, india tv, लखीसराय।
अब लखीसराय स्टेशन पर सुरक्षा को आपने देखा कि किस तरह से यहाँ पर पुलिस के अधिकारी अब गश्त लगा रहे हैं, क्योंकि कल जो घटना हुई थी उसके बाद आज कोई अप्रिय घटना ना हो उसको लेकर पुलिस अधिकारी लखीसराय स्टेशन पर मौजूद हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि आप अगर लखीसराय में आप इतने फोर्स लगा रखे हैं तो अभी थोड़ी देर पहले जो हमने आपको तस्वीर दिखाई कि आखिरकार वहां पर पुलिस क्यों नहीं है, एक और आपको रिपोर्ट दिखाते हैं तो आप समझ पाएंगे कि आखिरकार लखीसराय स्टेशन में फिलहाल अभी हालात कैसे हैं।
इस वक्त हम मौजूद हैं लखीसराय रेलवे स्टेशन पर और जिस तरीके से कल यहां पर एक ट्रेन में आगजनी की घटना हुई थी, agnipath scheme के विरोध में छात्रों ने यहां पर हिंसक प्रदर्शन किया था और एक ट्रेन में आग लगा दी थी। उसके बाद अगर हम आज की तस्वीरें आपको यहां पर दिखाएं तो जो यहां के प्रशासनिक अधिकारी हैं वो यहां पर पूरे रेलवे स्टेशन पर सुरक्षा का जायजा ले रहे हैं। ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि रेलवे स्टेशन चारों तरफ से पूरी तरीके से सुरक्षा के घेरे में हो, किसी भी हाल में यहां पर प्रदर्शनकारी पहुंचकर आज कोई हिंसक प्रदर्शन ना कर पाए। हमारे साथ यहाँ के अधिकारी मौजूद हैं, यहाँ के सीओ, उनसे बात करेंगे। सर, कल ये देखा गया था कि अचानक से प्रदर्शनकारियों ने लखीसराय में एक ट्रेन के अंदर आग लगाई थी। आज किस तरह की स्थिति है, किस तरीके से आप लोग ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि आज ऐसा हिंसक प्रदर्शन ना हो?
आज अभी स्थिति बिल्कुल सामान्य है। पूरा स्टेशन और प्लेटफॉर्म को हम लोग अपने अंदर ले रखा है। सुरक्षा की पूरा व्यवस्था है, आप देख भी सकते हैं। और अभी पूरे एरिया को हमने चौकस होके सुरक्षा के घेरे में ले लिया है और जो भी ट्रेन आ रही है जा रही है, लोग सामान्य तौर पर आ जा रहे हैं, किसी ढंग का कोई गैदरिंग नहीं है और व्यवस्था बिल्कुल अभी सामान्य है।
लेकिन आज भी protest की कॉल की गई है Bihar बंद को लेकर, न केवल रेलवे स्टेशन बल्कि साथ ही सड़कों पर ये कॉल की गई है, तो उसके हिसाब से आप लोगों की क्या तैयारियां हैं, क्योंकि कल भी अचानक से यहाँ पर पत्थरबाजी और आगजनी की घटना को अंजाम दिया गया था।
आज कहीं से भी किसी तरह की कोई घटना की पुनरावृत्ति नहीं हो, आ, इस ख्याल से पूरा जिला प्रशासन अलर्ट है, चौकस है और हम लोग पूरा ऑपरेटिव मोड में हैं और उसी का नतीजा है अभी तक सारे जगह से न्यूज आ रही है, व्यवस्था सामान्य तौर पर ठीक ठाक है।
देखिए, बिल्कुल फिलहाल सुरक्षा व्यवस्था कड़ी है। जो यहाँ के अधिकारी हैं वो लगातार रेलवे स्टेशन पर यहाँ पर पेट्रोलिंग कर रहे हैं। इस तरह की ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, कल जब हिंसक प्रदर्शन हुआ तो यहाँ पर पत्थरबाजी यहाँ पर लगातार की गई। मेरे पीछे यहाँ पर जो ट्रेन है, मेरे सहयोगी अजय नेगी आपको दिखाएंगे, इसमें पत्थरबाजी की गई। पीछे का शीशा आप देख सकते हैं, ट्रेन का जो पिछला हिस्सा है उसे पूरी तरीके से क्षतिग्रस्त किया गया, इसे तोड़ा गया और साथ ही एक बोगी के अंदर आग भी लगाई गई। तो आज की अगर हम तस्वीरों की बात करें तो लखीसराय रेलवे स्टेशन पर आज यहां पर सुरक्षा व्यवस्था के कड़े इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि आज जो प्रदर्शन कॉल किया गया है उसमें रेलवे स्टेशन के अलावा सड़क पर भी जो है ये कॉल किया गया है कि सड़क पर भी प्रदर्शन होगा। और जिस तरह की तस्वीरें पूरे Bihar से देखने को मिली है, ये ट्रेन का एक हिस्सा मैं आपको दिखाऊंगा। एक बोगी ये जो है इसमें आग यहाँ पर लगाई गई थी। न केवल आग लगाई गई थी बल्कि यहाँ पर पत्थरबाजी भी की गई थी। जनसेवा एक्सप्रेस है ये, जो कि भागलपुर मुजफ्फरपुर की तरफ ये ट्रेन जाती है और आप देख सकते हैं पूरी बोगी जो है उसे जलाकर खाक यहां पर कर दिया गया था। आगे भी इसमें कई बोगियां हैं इस ट्रेन की जिन्हें आग के हवाले कर दिया गया था। तो आज की अगर हम बात करें तो फिलहाल सुरक्षा व्यवस्था कड़ी है, लेकिन जिस तरीके से आज Bihar बंद का एक कॉल किया गया है उसको लेकर जगह जगह इस वक्त सुरक्षा व्यवस्था कड़ी की गई है। कैमरामैन अजय नेगी और सहयोगी रंजीत के साथ अभय पराशर, india tv, लखीपुर।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।